इस video में मैं बात करूंगा, अगर आप control panel बना रहे हैं, स्टार्टर बना रहे हैं, तो उसमें हम mcb और contactor किस तरह से हम सेलेक्ट करेंगे, इसी बारे में इस video में डिस्कस करूंगा। और Next video में मैं बताऊंगा कि हम स्टार्टर के लोड के हिसाब से overload relay को किस तरह से, overload relay को किस तरह से सेलेक्ट करेंगे, इसके बारे में बताऊंगा। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमको पता होना चाहिए moter जो हमारा आता है किलोवाट या hp में आता है। इसका मैं ऑलरेडी video बना के डाल चुका हूं। किलोवाट से हम ampere कैसे निकालेंगे और hp से ampere कैसे निकालेंगे। अगर video नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूं, वहां से जाकर देख सकते हैं। तो इस video में केवल हम डिस्कस करेंगे कि हमारा moter कितना ampere ले रहा है, उस हिसाब से हम किस तरह से mcb और contactor को सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए मैं स्टार्टर बना रहा हूं, मान लीजिए मेरा एक moter है जो साढ़े चार ampere ले रहा है, साढ़े चार ampere ले रहा है हमारा moter है, moter है वो साढ़े चार ampere ले रहा है। हमारा moter किलो watt या hp में आता है। किलो watt से ampere और hp से ampere निकालने के बारे में मैं video ऑलरेडी बना के यूट्यूब पे डाल चुका हूं। तो मैं इसमें केवल यही डिस्कस करूंगा कि moter अगर हमारा इतना ampere ले रहा है, mcb कितना ampere का सेलेक्ट करेंगे और contactor कितना ampere का सेलेक्ट करेंगे। तो मान लीजिए मेरा एक स्टार्टर है moter, वो साढ़े चार ampere ले रहा है, तो इसमें हम mcb कितने का लगाएंगे। mcb का सबसे पहले हम लोग को mcb और contactor का रेटिंग पता होना चाहिए। इसके बारे में भी मैं video ऑलरेडी यूट्यूब पे बना के डाल चुका हूं, इसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूं, वहां से जाकर देख सकते हैं। तो ये moter हमारा साढ़े चार ampere ले रहा है, तो हमको जो mcb सिलेक्शन करना होगा ये साढ़े चार ampere से हमको कम का नहीं सिलेक्शन करना होगा। तो हमारे पास ये देखिए छह ampere का mcb है, हम mcb क्या करेंगे, छह ampere का mcb सेलेक्ट कर देंगे, ampere mcb। ये हमारा छह ampere का mcb सेलेक्ट हो गया। अब हम contactor कितने का सेलेक्ट करेंगे, साढ़े चार ampere ले रहा है हमारा, कम से कम का contactor नौ ampere का है, तो इसलिए इसको हम नौ ampere का contactor सेलेक्ट कर देंगे। हमारा नौ ampere का contactor सिलेक्शन हो गया। तो मान लीजिए मेरा कोई स्टार्टर है वो साढ़े नौ ampere ले रहा है, मान लीजिए एक moter मेरा साढ़े नौ ampere ले रहा है, तो अब इसमें किस हिसाब से हम contactor सेलेक्ट करेंगे। अब ये देखिए साढ़े नौ ampere ले रहा है, mcb कितने का डालेंगे आप, mcb कम से कम आप सोलह का डाल दीजिए, दस का भी डाल सकते हैं, लेकिन आप सोलह का mcb डालिए, आप सोलह का।
ये हमारा 16 का mcb हो गया, साढ़े नौ ampere ले रहा है, 16 का mcb लगा देंगे। अब हम contactor कितने का लगाएंगे? contactor देखिए साढ़े नौ ampere ले रहा है, तो आप 12 का contactor लगा सकते हैं। इसमें हम 12 का contactor लगा देंगे। ये हमारा 12 का contactor हो गया। हम जो हमारा ampere आएगा, फुल लोड जो आएगा, मान लीजिए मेरा 15 ampere ले रहा है, 15 ampere. अब हमारा 15 ampere आया, moter 15 ampere full load ले रहा है, उस हिसाब से हम इससे ज्यादा का ही mcb और contactor लगाएंगे। कभी भी हम हमारा 15 ampere ले रहा है और 12 ampere का contactor नहीं लगाएंगे। इसी हिसाब से हम जितना हमारा moter लोड ले रहा है उससे ज्यादा का ही लगाएंगे। 15 ampere ले रहा है तो हमें रेटिंग पता होना चाहिए mcb और contactor का रेटिंग। 15 ampere ले रहा है तो mcb कितने का डाल देंगे, इसमें 20 ampere का डाल देंगे, 20 ampere का। ये हमारा mcb हो गया 20 ampere का। उसके बाद हम इसमें contactor कितने का हम लगाएंगे, तो हम 20 ampere का mcb लगा देंगे। अब इसमें हम contactor कितने ampere का लगाएंगे, 15 ampere ले रहा है तो ये देखिए rating chart 12 18 15 ampere ले रहा है, 18 का contactor हमारा बहुत है, 18 ampere का contactor लगा देंगे। तो इस video में मैं केवल mcb और contactor को सेलेक्ट करके दिखाया moter के ampere rating के हिसाब से। हम ampere किस तरह से निकालेंगे इसका video मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, वहां से जाकर देख सकते हैं। क्योंकि हमारा जो moter होता है वो किलोवाट और hp में आता है, तो इसको ampere हम किस तरह से निकालेंगे तो इसका video मैं ऑलरेडी बना के यूट्यूब पे डाल चुका हूं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूं, वहां से जाकर देख सकते हैं। तो मैं next video में बात करूंगा, मैं next video में बात करूंगा overload relay, overload relay, overload relay को किस तरह हम moter के हिसाब से सेलेक्ट करेंगे इसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। इस video में हम mcb और contactor के सिलेक्शन के बारे में जानें। Next video में मैं बात करूंगा overload relay को किस तरह से हम सेलेक्ट करेंगे। तो इस video में इतना ही जानें, फिर जानेंगे next video में। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.